हेलो दोस्तों दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे rajasthan राज्य के प्रमुख मंदिर और जनजाति से रिलेटेड 21 बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस करेंगे दोस्तों, जो कि आपके आने वाले नेक्स्ट एग्जाम में काफ़ी इंपॉर्टेंट साबित होने वाले हैं, क्योंकि सभी सिलेक्टेड क्वेश्चन हैं और बार बार एग्जाम में रिपीट हो रहे हैं दोस्तों। तो शुरू करते हैं दोस्तों आज की वीडियो। तो सबसे पहले बात करते हैं रंगनाथ जी का मंदिर, तो कहाँ पर स्थित है? पुष्कर जिले में स्थित है। नेक्स्ट है नीलकंठ महादेव का मंदिर, तो ये अलवर में स्थित है। नेक्स्ट है नौ ग्रहों का मंदिर, तो ये किशनगढ़ में स्थित है। नेक्स्ट है जैन नसिया, बोले तो सोनी जी की नसिया का मंदिर, तो ये अजमेर जिले में है। नेक्स्ट है कुंज बिहारी का मंदिर, तो ये जोधपुर में स्थित है। नेक्स्ट है मल्लीनाथ जी का मंदिर, तो ये तिलवाड़ा बाड़मेर जिले में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं दादू पंथ की प्रमुख पीठ, तो ये नारायणा में स्थित है रज्जब जी महाराज की। नेक्स्ट है निम्बार्क संप्रदाय की पीठ, तो ये सलामाबाद अजमेर में स्थित है। नेक्स्ट है तेरापंथ संप्रदाय संबंधित है, तो ये जैन धर्म से संबंधित है तेरापंथ संप्रदाय। नेक्स्ट है भक्ति आंदोलन राज्य में फैलाया, तो दादू जी महाराज ने फैलाया था भक्ति आंदोलन को राज्य में। नेक्स्ट बात करते हैं एकलव्य योजना संबंधित है, तो जनजाति के छात्रों को खेल का प्रशिक्षण देने के लिए बनाई गई है राज्य सरकार के द्वारा एकलव्य योजना। नेक्स्ट है लीला मौर्य संस्कार है, तो विवाह से संबंधित है लीला मौर्य संस्कार। नेक्स्ट है महुए का वृक्ष महत्वपूर्ण मानते हैं, तो भील जाति के लोग मानते हैं महुए के वृक्ष को महत्वपूर्ण। नेक्स्ट है राज्य में जनजातीय संख्या का प्रतिशत है, तो 12.6% है राज्य में जनजातीय संख्या का प्रतिशत। नेक्स्ट है मेवाड़ के अरावली क्षेत्र में भील जाति का लोकनाट्य है, तो गवरी है अरावली क्षेत्र में भील जाति का लोकनाट्य है। नेक्स्ट है राज्य में किस जिले में जनजाति का सबसे कम प्रतिशत है, तो नागौर जिले में है जनजाति का सबसे कम प्रतिशत। नेक्स्ट बात करते हैं राज्य में सर्वाधिक जनसंख्या वाली जनजाति का भाग है जिसका उल्लेख मत्स्य पुराण में भी है, तो मीणा जनजाति है सबसे ज़्यादा राज्य में और ये सबसे ज़्यादा जयपुर जिले में है। नेक्स्ट है राज्य में सबसे प्राचीन जनजाति भील कहाँ पाई जाती है, तो ये बांसवाड़ा जिले में पाई जाती है। इसे कमान वाले या वनपुत्र भी कहा जाता है। भीलों के उपनाम क्या है? कमान वाले और वनपुत्र कहा जाता है और ये सबसे प्राचीन जनजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं कू क्या है? जो भीलों के घर होते हैं उन्हें कू कहा जाता है। नेक्स्ट है गरासिया जनजाति पाई जाती है, तो सिरोही जिले में सबसे ज़्यादा पाई जाती है। नेक्स्ट है सहरिया जनजाति पाई जाती है, तो ये बारह जिले में पाई जाती है। तो दोस्तों आशा करता हूँ आज का ये वीडियो काफ़ी पसंद आएगा दोस्तों। अगर वीडियो पसंद आया दोस्तों तो कमेंट करके हमें बताइए दोस्तों, और इस वीडियो को अपने सभी दोस्तों के साथ फेसबुक और व्हाट्सएप अकाउंट के माध्यम से शेयर कर दीजिए, और हमें दोस्तों चैनल को जरूर जरूर सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि हम और भी ऐसी वीडियो बना सके दोस्तों।